सर आपकी बुक आई, मैं दिखा देता हूँ, जैश ए मोहम्मद के ऊपर। बहुत ही स्कॉलरली बुक है और ऐसी बुक बहुत रेयर लिखी जाती है। बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हैं, जैश ए मोहम्मद ही क्यों, मतलब ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है?
आपने बहुत अच्छा सवाल किया है मुझसे, और मैं चाहता था कि आप ये सवाल मुझसे करें, क्योंकि देखिए हुआ ये कि आज तक सबसे पहले तो मैं कहता हूँ कि भारत जो है टेररिज्म का सबसे बड़ा शिकार रहा है, ठीक है। नवासी में जब भी शुरू हुई थी, पश्चिम को कोई फर्क नहीं पड़ता था, वो कि ठीक है आपकी प्रॉब्लम है आप डील करें। वो कहते हैं आप ह्यूमन राइट्स आप लोगों के वायलेट कर रहे हैं, लोगों को परेशान कर रहे हैं, लेकिन हम पंजाब में टेररिज्म से जूझ रहे थे, कश्मीर में जूझ रहे थे। उनको तो जब सितंबर इलेवन हुआ तब उनको याद आई, हमारे पास हम इतने साल से टेररिज्म से लड़ रहे हैं, लोग मरे। कोई एक किताब आप मुझे बता दीजिए दुनिया के अंदर, दुनिया में कोई एक किताब जिसको अच्छे इंटरनेशनल पब्लिशर्स ने छापा हो, जो कश्मीर के टेररिज्म के ऊपर हमारे पक्ष की या एटलीस्ट पक्ष की भी मैं नहीं कहता, जो कि सच को सामने लेकर के आती है। अब हुआ क्या कि जब छब्बीस ग्यारह का अटैक हुआ मुंबई के अंदर, उसमें वो लश्कर ने करवाया था, उसमें गोरे भी मारे गए काफ़ी, अमेरिकन्स भी। तो उसके बाद अमेरिकन्स का इंटरेस्ट लश्कर में तो हो गया। क्रिस्टीन फेयर ने लश्कर के ऊपर किताब लिख दी, स्टीफन टैंकल में लिख दी किताब,
एड्रियन लेवी की भी आई थी।
हाँ उनकी मतलब उन्होंने बीच में जिक्र किया था ना, लेकिन एड्रियन उनका जो एटीट्यूड रहता है लेवी साहब का, वो थोड़ा सा हमारे पड़ोसी देश के लिए ज़्यादा फेवरेबल रहता है, वो उस पर भी मैं आऊँगा, ठीक है ना। मैं वही तो कह रहा हूँ, तीस साल चालीस साल से आप टेररिज्म को झेल रहे हैं, लेकिन आपके अपनी बात को कहने के लिए आपके पास एक भी किताब नहीं थी। और यहाँ क्या मैटर करता है जब हम कहते हैं ना कि साहब वेस्ट इंडिया की बात नहीं सुनता, वहाँ का वेस्ट का अखबार हमें क्रिटिसाइज करता रहता है। मुझे आप एक चीज़ बताइए, आपने खुद ने क्या कभी अपनी बात कही है क्या?
हम्म।
इस अगर आपको अपनी बात मनवानी है तो आपको ऐसी किताबें लिखनी पड़ती है जो कि रिकॉग्नाइज्ड इंटरनेशनल जर्नल्स हैं, स्कोपस इंडेक्स जर्नल्स, उनमें वो लेख प्रकाशित हों, इंटरनेशनल पब्लिशर्स हैं, जैसे वो राउटलेज हो गया, कैम्ब्रिज हो गया, ऑक्सफोर्ड हो गया, या हार्पर कॉलिंस हो गया, पेंगुइन हो गया, इस तरह के जो एस्टेब्लिश पब्लिशिंग हाउसेज हैं वो आपकी किताब को पब्लिश करें, तब जाकर के उन किताबों को इंटरनेशनली कोई एक रेलेवेंस मिलती है। ऐसा मतलब आप अगर आप कुछ भी एक, जो कि वो इसलिए मिलती है क्योंकि वो लोग चेक करते हैं कि आपने रेफरेंसिंग कैसी की है क्या, उसके आधार पर वो किताब छापते हैं। तो अब जैश के ऊपर कोई किताब नहीं थी, लेकिन मैंने देखा कि हमारे भारत के लिए सबसे बड़ा खतरा शायद लश्कर से भी थोड़ा सा ज़्यादा वो जैश ए मोहम्मद था, क्योंकि जैश ए मोहम्मद दो बार भारत और पाकिस्तान को फुल स्केल वॉर के ऊपर कगार पर लाके खड़ा कर दिया।
क्यों?
पहले पार्लियामेंट पर जब अटैक किया तब, दूसरा पुलवामा के टाइम में। और जैश वो ऑर्गेनाइजेशन है जो फिदाइन अटैक्स का मास्टर है। जैश के अलकायदा के साथ बड़े तगड़े लिंक्स हैं, ज़बरदस्त। लश्कर तैयबा तो फिर भी पाकिस्तानी ISI का गुड स्टूडेंट है वो, गुड बॉय है उनका, उनके बिल्कुल कहने में चलता है। लेकिन जैश को पाकिस्तान की ISI की बहुत ज़्यादा गरज नहीं है। उनका इतिहास डेढ़ सौ साल पुराना है। वो उस देवबंदी स्कूल ऑफ थॉट से आते हैं जो पाकिस्तान की जन्म से भी बहुत पुराना है।
हम्म।
और उनके जो ग्लोबल लिंक्स है ना, तालिबान भी जैश का एक कजिन ब्रदर कह दीजिए आप, बिकॉज वो भी उसमें देवबंदी आइडियोलॉजी में बिलीव करते हैं। ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान भी उसका कजिन ब्रदर कह दीजिए आप, हक्कानीज भी उसके कजिन ब्रदर कह दीजिए आप। तो ये सारे उस लाइन से हैं। हुजी जो हरकतुल जिहादुल इस्लामी 1979 में अफगानिस्तान में शुरू हुई थी, वो जैश के कहते हैं ना फोर फादर आप जिसको कह सकते हैं, वो लोग थे। ये आपका लश्कर झांगवी, आपका जो है ना देवबंदी टेररिस्ट आउटफिट है वो, और वो लेकिन वो शियाओं को मारने पर ज़्यादा फोकस करता है, क्योंकि पाकिस्तान में तो हिंदू है नहीं ज़्यादा, ज़्यादा तो वहाँ शिया ही है, मगर वो भी लश्कर का एक सिस्टर सॉरी जैश का एक सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है। तो जैश बहुत लीथल ऑर्गेनाइजेशन भारत के लिए है। ज़्यादा वो ISI के भी कंट्रोल है कंट्रोल में, लेकिन वो जब ज़रूरत पड़ती है तो उनके बियॉन्ड भी जा सकता है। तो इसीलिए मैंने जैश के ऊपर किताब लिखी। और दूसरा, जैश फ्यूचर में हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा साबित हो सकता है, क्योंकि आप देखिए लश्कर ए तैयबा तो वहाबी आइडियोलॉजी में बिलीव करता है, अहले हदीस में। आज भी भारत में अहले हदीस और वहाबी आइडियोलॉजी इतनी पॉपुलर नहीं है, पर देवबंदी पूरे भारत में फैले हुए हैं। देवबंदी एक्सट्रीमिस्ट जो हैं सर से पूरे भारत के अंदर हैं और उनका एक अच्छा खासा होल्ड भी है। तो जैश इसीलिए ज़रूरी था जैश पर काम करना, बिकॉज जैश उस आइडियोलॉजी पर काम करता है, उस पर चलता है। और दूसरी बात एक ये, जैश ने हमेशा से ये कहा है कि उसका गोल सिर्फ कश्मीर नहीं है, उसका गोल पूरा भारत है। Masood अजहर जब भारत आया था पहली बार तो यहीं Delhi में रुका था आपके होटल अशोका में। आज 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 भी होटल अशोका में रुकना बड़ा मुश्किल काम है, इतना आसान नहीं है। वो अपनी मारुति 800 गाड़ी तब लेकर के पहले तो अयोध्या गए, बाबरी मस्जिद के दर्शन किए,
पहले सबसे पहले नई Delhi से आपके देवबंद गए, देवबंद से लखनऊ, लखनऊ से अयोध्या।
तो वहां पर बाबरी मस्जिद के बाहर उसने आंसू बहाए हैं और वो रो करके उसके रिकॉर्ड भी चलते हैं कि भाई मस्जिद को शहीद किया गया, ये, ये। तभी उसने ठान ली थी कि उनका जो एम है वो पैन इंडिया एम है।
ये मैं जब आपकी पुस्तक पढ़ रहा था और जो इसका बैकग्राउंड पूरा देखा और जिस तरीके से Masood अजहर ने एग्जीक्यूट किए हैं चीज़ें, जो सरप्राइज एलिमेंट है, जो शॉक एलिमेंट जो लेके आते हैं, मुझे लगता है कि अब एक जो शॉक एलिमेंट हो सकता है आफ्टर कंप्लीशन ऑफ मंदिर इन अयोध्या, मुझे लगता है कि ये एंगल हमको ज़रूर हमारी एजेंसीज को एक्सप्लोर करना चाहिए कि ये लोग मंदिर पे अटैक करवा सकते हैं।
हंड्रेड परसेंट। इन्होंने तो पहले यूपी में करवाया भी है, यूपी के अंदर पहले भी अटैक करवाए थे और ये बिल्कुल करवा सकते हैं। देखिए जैश की एक चीज़ है ना, जैश बहुत रिफाइंड मतलब है ना, ये बड़े ट्रेडिशनल टाइप के ऑर्गेनाइजेशन है। लश्कर और जैश में फ़र्क क्या है? लश्कर जो है बड़ी बड़ी जो एस यू वीज में उनको आदत वो पड़ गई है, ठीक है। पाकिस्तानी आर्मी के बड़े लाडले दुलारे हैं वो, ठीक है। तो अपने बड़े इस्लामिक ड्रेसेस पहन करके आएंगे, बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ और बड़े बड़े जो कहता है ना लंबे लंबे कोट्स और वो जो फेरन वेरन टाइप के जो होते हैं अफगानी स्टाइल के, वो आपके ए के फोर्टी सेवन लटका करके और बड़ी बड़ी जो एस यू वीज जिसमें तालिबान के आपने ला के देखे होंगे, उस तरह की उनको आदत पड़ गई है, ठीक है। फैंसी फाइटर्स, जैश को कहते हैं कॉर्पोरेट, सॉरी लश्कर को कहते हैं कॉर्पोरेट, जैश है फैमिली बिजनेस। ये इनके लोग जो होते हैं पतले दुबले से, आपको नॉर्मल यूपी बिहार के जैसे लोग होते हैं वैसे लोग दिखेंगे इनके। कराची से भी काफ़ी लोग उस साइड में इनके साथ जुड़ते हैं। और एक वो कोई बहुत ज़्यादा जो है ना कपड़े भी इस तरह का इस्लामिक अपीयरेंस देते नहीं है बहुत ज़्यादा, है ना। और बहुत धीरे से, प्यार से, बड़े ट्रेडिशनल तरीके से चुपचाप रह करके अपनी घटनाओं को अंजाम देते हैं ये लोग।
अच्छा, ये बताइए कि क्योंकि ये जो जैश ए मोहम्मद की कहानी है ये IC814 की हाईजैकिंग से शुरू होती है, क्योंकि जब Masood अजहर को छोड़ा गया और उसके साथ जो दो लोग थे, उमर शेख और एक जरगर, तो ये उसके दो, 2000 में फिर ये बनती है जैश ए मोहम्मद। अब 38 डिमांड थी हाईजैकर्स की, जो 5 हाईजैकर्स थे IC814 के, वो कर्म करके आ, मेरे ख्याल से 3 पे आ गई ये, राइट, कि ये 3 को छोड़ दो। क्या ये पूरा खेल जो रचा गया था हाईजैकिंग का ISI द्वारा, क्या ये सिर्फ इसको, ये सबसे इम्पोर्टेंट इसमें ये था या उमर शेख था?
Masood अजहर था। बिकॉज देखिए, आप देखिए Masood अजहर को छुड़वाने के पहले भी चार पांच प्रयास हो चुके थे। अल फरहान ने टूरिस्ट को किडनैप किया था। ओमार शेख सईद तो ये आप तो Delhi आया ही इसलिए था कि, और इसने Delhi के अंदर टूरिस्ट को किडनैप करने का प्रयास किया था, ठीक है, फॉरेनर्स को, क्योंकि ये छुड़वाना चाहता था Masood अजहर को। Masood अजहर इनके लिए बड़ा ज़रूरी था। ये हमारे लोग, मैं एक, एक कश्मीर के अंदर ही मैं बात कर रहा था, एक सेपरेटिस्ट है, ठीक है ना, तो वो वही जय मैंने जो आपको बताया कश्मीरी माइंड कॉम्प्लेक्सिटीज़, आपके नैरेटिव्स और जाल बुनने के अंदर एक्सपर्ट, वो मुझे कहता है कि जनाब इसमें ISI का कोई रोल नहीं था। आप सोचिए नेपाल के अंदर ISI का इतना अच्छा बेस था, सारे बंदे नेपाल के थ्रू हम लोग इन्फिल्ट्रेट करवाते थे। एक फ्लाइट उस ज़माने कराची से काठमांडू जाती थी और वहाँ से लोग अच्छे से इजीली कश्मीर में आते थे। हम लोग सिर्फ एक बंदे के लिए अपना पूरा इंटेलिजेंस का बेस क्यों ख़त्म करेंगे वहाँ पर? मैं भी एक बार को मुझे लगा बात तो सही कह रहा है।
और ये सवाल अभी इसलिए पूछना भी जरूरी है क्योंकि अभी जो नेटफ्लिक्स सीरीज आई है उसमें ISI के रोल को पूरे तरीके से वाइट वॉश कर दिया गया है।
मैं इस पर, इस पर मैं वही कहूँगा, रिसर्च की कमी।
नहीं, रिसर्च की कमी है या मोटिवेशन या कुछ और अलग है?
आइडियोलॉजिकल एलिमेंट तो होगा, लेकिन एक्चुअली आप इस तरह की जब सीरीज बनाते हैं थोड़ी मेहनत भी करनी चाहिए आदमी को, है ना। तो और फिर हाँ, तो मैं एक बार को उसकी बात से मुझे भी लगा, बाकायदा उसने जो है तो बड़ी अच्छी खातिर की हमारी, उसने कबाब वबाब वो सब ला करके, और उसने ये कहा कि आप, आप सोचिए जनाब, क्या हमें क्या मिला उधर पूरा नेपाल के अंदर अपना पूरा बेस ख़त्म करके।
फिर मैंने अपने और मैंने उसको क्रॉस वेरिफिकेशन करने की कोशिश की तो बात ये आई कि Masood अजहर के लिए नेपाल को सेक्रीफाइस किया जा सकता था। वो इतना बड़ा मोटिवेटर था। Masood अजहर का आप इतिहास पुराना खोल करके देखें तो यहाँ पर तो लोगों को शायद पता नहीं चला कि इसकी क्या वैल्यू, अगर पता चल जाता तो शायद इसको जिंदा ही नहीं छोड़ना चाहिए था इस आदमी को, है ना। ये तो 19 इसकी जो स्पीचेस जो हैं, आप कभी Masood की स्पीचेस सुनिएगा, आप Masood अजहर की, मैंने इसकी तकरीबन 400 इसकी स्पीचेस मैंने सुनी है। इसकी बातों में देखिए, किसी बहुत हम बाहर से कह सकते हैं कि ठीक है रेबल राउजर ही है, लेकिन जो वहाँ पर लो, लोग जो सुनते हैं ना इसको, उसमें इतना करिश्मा इनको लगता है, इतना जादू लगता है इसकी बातों के, इतनी अपील लगती है। खड़े खड़े इसके जलसों के अंदर आपके हजारों लोग मिलिटेंट्स बन जाते थे, इसका वो वो था। तो जब ये वहां पर जब है ना, उससे पहले भी ये कभी यूके जाता था, जब ये कश्मीर आया उससे पहले जाम्बिया जाता था, यूके जाता था। जब ये यूके गया तो वहां पर इसने 40 मस्जिदों में तकरीर किया, भाषण किया, और यूके में तो जिहाद को लाने वाला ही Masood अजहर था। उससे पहले यूके में जिहाद नहीं थी। उसके बाद जो है पूरा आपका देवबंदी नेटवर्क यूरोप में जो फैलाया उसके लिए रिस्पॉन्सिबल, ये आपका गल्फ कंट्रीज में जाता था। तो इसका एक वो ऑरा था, इसने जो है ना सूडान वुडान सोमालिया उमालिया वहां जाकर के जो है ना आपके जो है ना इस तरह की जिहाद में बड़ा एक एक्टिव रोल प्ले किया था, और जो मैगजीन वगैरह चलाना, तो इसकी जरूरत थी पाकिस्तान को। पाकिस्तान को उस वक्त देखिए, पाकिस्तान को हमेशा इच्छा थी कि वो हमेशा मिलिटेंसी को अपने कंट्रोल में रखे कश्मीर के अंदर। सबसे पहले उन्होंने जेकेएलएफ नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन था, वो लोकल कश्मीरी था, वो पाकिस्तान के एम्स के साथ में उतना मेल नहीं खाता था, तो उसको डिस्ट्रॉय किया, हिजबुल मुजाहिदीन खड़ा किया। हिजबुल मुजाहिदीन कश्मीर के लोकल लड़के हैं मोस्टली। अब आपको मिलिटेंसी को और थोड़ा गियर अप करना है ना, तो आपको चाहिए वो हार्ड कोर अफगानिस्तान स्टाइल के जो ट्रेंड मुजाहिद है ना, वो, वो कश्मीर से आपको मिल नहीं सकते। कश्मीरी आदमी का वो टेम्परामेंट ही नहीं है, वो तो जाएगा, वो अपना थोड़ी देर बाद शराब पी करके उसको मजा करना होता है। उसके लिए आपको बहुत मोटिवेटेड जिहादी चाहिए, वो आपको कश्मीर से नहीं मिल सकते, वो या तो पाकिस्तान से मिलेगा या अफगानिस्तान से मिलेगा। पाकिस्तान में साउथ पंजाब में जो मदरसा नेटवर्क है, वहां पर सारे के सारे ये इस तरह के जो क्रिमिनल जो इतने रास्कल्स ये जो निकल करके आते हैं वहां से, सात साल की उम्र से आपकी मदरसों में ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। वहां पर मौलवी आपको सेक्सुअली अब्यूज करता है, फ्रस्ट्रेशन दुनिया भर का आपके दिमाग में बढ़ जाता है, अनपढ़ों जाहिलों की तरह पहले वो, वो पढ़ पढ़ के बड़े होते हैं, फिर आपका जो है ना एक्सट्रीम खान पान जो है जबरदस्त नॉन वेजिटेरियन डाइट, कसरत करो, एक्सरसाइज करो और दिमाग खराब कर करके कि कुरान में ये लिखा है, आप जाके मरिए, उसको कारिए, उस काफिर को गोली मारिए, वो इंसान है ही नहीं। आप, आप ये दिमाग में जहन में ये लाए, लाइए ही मत कि वो इंसान है। उसको डीह्यूमनाइज करके इनको मोटिवेट करते हैं कि साहब उसको तो आपको मारना ही मारना है। ऐसी इनको तस्वीरें दिखाएंगे कि इंडिया में मुसलमानों का रेप हो रहा है, ये हो रहा है, कश्मीर में मार रहे हैं उनको, वो फिर वो फौलाद बन करके नहीं, बारूद बन करके आता है। वो ऐसे मिलिटेंट Masood अजहर ही तैयार कर सकता था।
और उसके बाद देखिए पाकिस्तान का जो इन्वेस्टमेंट था IC814 के अंदर, अगर देखिए सपोज मैं एक स्टेट हूं और मुझे अगर टेररिज्म चलाना है और अगर मैंने वो इन्वेस्ट और मुझे उसको जज करना है तो मैं कहूँगी पाकिस्तान का इन्वेस्टमेंट बहुत ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट था।
IC814 के जो हाईजैकिंग है, क्योंकि सारी कहानी वहीं से शुरू होती है, तो वो उसमें दो तीन चीज़ें आपने बहुत इंपॉर्टेंट इसमें हाईलाइट की हैं जो मूवी वगैरह में इसमें नहीं आई हैं। पहला तो ये कि जो ISI का जो बंदा था काठमांडू में, अरशद चीमा, वो उसने अपना डिप्लोमेटिक बैग जो थे वो उस एयरक्राफ्ट में रखे थे, और उसमें क्या चीज़ थी? क्योंकि मूवी में लास्ट में दिखाया गया कि कोई डिप्लोमेटिक बैग है रेड कलर का जो निकाल के लेके गए हैं।
आरडीएक्स था एक्चुअली। बाद में जब इन्होंने कहा कि भाई जो है प्लेन हमको ऐसा, मुझे अभी कुछ चीज़ें बिल्कुल इतने एग्जैक्टली याद नहीं आ रही, बट मेरी कई लोगों से जो क्लोजली उस वक्त वहाँ पर गए थे उनसे मेरी बात हुई थी, वो बता रहे थे कि इन्होंने जो है ना उसको तलाशी नहीं लेने दी, मतलब प्लेन के अंदर जो है ना सर से प्लेन हवाले नहीं किया गया था, बिकॉज उनको ऊपर से इंस्ट्रक्शन आ गए कि नहीं साहब ये नहीं, क्योंकि बैग में आरडीएक्स था। फिर बाद में जब कंधार वालों से इनसे जो है ना तालिबान से एयरपोर्ट के सीसीटीवी फुटेज वगैरह वही मांगे, वो भी डिस्ट्रॉय हो चुके थे सारे के सारे।
मुझे लगता है कि उसमें जो आरडीएक्स ये बोला गया था कि ऐसे बोल दो कि आरडीएक्स है, लेकिन उसमें पासपोर्ट्स और आइडेंटिटीज जो ये हाईजैकर्स थे उनकी आइडेंटिटीज वगैरह या उनके नए पासपोर्ट्स शायद उसमें होंगे।
नहीं, उसमें जहाँ तक मतलब जब अगर आप मुझसे पूछे तो मेरे हिसाब से तो जो उसके अंदर एक्सप्लोजिव या इस तरह की चीज़ होनी चाहिए थी क्या है ना, और या मतलब ऐसी कोई भी चीज़ जो कि इनक्रिमिनेटिंग एविडेंस इनको प्रोवाइड कर सकती थी क्या।
हम्म क्योंकि आरडीएक्स को हैंड ओवर करने में उतनी दिक्कत नहीं है जितनी अगर आप उनके आइडेंटिटीज पता कर लेते या उनके पासपोर्ट आपके हाथ लग जाते, वो ज़्यादा। और वो ऑलमोस्ट दे फॉरगॉट कि बैग भी हमारा है, उसमें निकालना है।
यस, लास्ट मोमेंट पर। और और देखिए एक चीज़ है ना इसमें कि अब वो सबसे बड़ी बात यह कि हम यहाँ पर बैठ करके तो ये गेस कर सकते हैं कि बैग में क्या था, बट द वेरी फैक्ट कि वो बैग, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि डिप्लोमेटिक बैग, डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी का फ़ायदा उठा करके ISI के हेड ने इनको वो बैग दिया और वहाँ पर ले जाया गया। ये बात तो तय है कि उसमें ऐसी चीज़ थी जो कि वो नहीं चाहते थे कि जिसको चेक किया जाए।
एंड इंटरेस्टिंगली जो हाईजैकर्स थे they were not interested in that bag, ISI was interested in that bag.
तो ये कुछ शायद इन्होंने उनकी जानकारी के बियॉन्ड भी शायद कोई चीज़ रखी हो, है ना। तो इसलिए कि अब उसमें एक्सप्लोजिव्स भी हो सकते हैं, कोई इनक्रिमिनेटिंग एविडेंस भी हो सकता है, या या कोई चीज़ इनके दिमाग में ये हो कि साहब जो है कि ऐसी कोई चीज़ हम हमें नहीं पता क्या है, लेकिन हम कोई चीज़ इनके हाथ में ही ना लगने दें कि जिससे आगे कोई इस तरह का कोई एविडेंस बने या कोई सबूत हाथ में हो। बट ये बात तय है कि अपनी डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी जो इनको मिलती है उसका फ़ायदा उठा करके और उसको उसका लाभ लेते हुए कोई ऐसी चीज़ अंदर पहुंचाई गई थी जो कि नहीं जानी चाहिए थी या जिसको चेक नहीं किया जा सकता था।
अच्छा, दूसरा इसमें इंस्टेंस जो आपने लिखा है वो है कि अमृतसर में जो बहुत लोग बोलते हैं कि क्यों नहीं रोका हमने वो प्लेन, बहुत लोग नहीं जानते हैं रॉ के जो स्टेशन चीफ थे काठमांडू के, वो उस प्लेन में थे। एक नंबर सीट सोलह सी पे बैठे हुए थे। और उनके दो रिलेटिव एन के सिंह जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे प्राइम मिनिस्टर के और जो दूसरे थे एनएसजी के डीजी थे।
जी जी यस यस बिल्कुल।
क्राइसिस मैनेजमेंट जो ग्रुप था जो हैंडल कर रहा था पूरे क्राइसिस उसमें दोनों ये थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक थ्योरी ये है कि क्योंकि ये अपने जो स्टेशन चीफ है रॉ के और उनको बचाना चाहते थे इसलिए उन्होंने वो प्लेन को उड़ने दिया उधर।
देखिए ये थ्योरी जो है ना, पहली बात तो मैं कहूँगा ये सिर्फ थ्योरी नहीं है, ठीक है ना, इसमें एक सच्चाई भी है, ठीक है ना। अब चूंकि ऐसी चीज़ों को बिल्कुल कहते हैं ना उस तरीके से कहता है ना हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी एक्यूरेसी के साथ वेरीफाई करना तो पॉसिबल है नहीं, लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ, मेरी एक बड़े एक मित्र हैं मेरे जो कि भारतीय विदेश सेवा में थे, बहुत कई देशों के राजदूत रहे हैं, सीनियर पोजीशन पर रहे हैं, उन्होंने ये बात मुझसे कही कि जो है ना उनको कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था कि वहाँ पर उन पर एक्शन ना लिया जाए।
लेकिन ये तो मैं तो कहता हूँ ये बहुत ही बड़ी स्ट्रेटेजिक मिस्टेक थी। अगर वो काठमांडू सॉरी कंधार जाके वो आइडेंटिफाई कर लेते कि ये तो हमारे पास रॉ का स्टेशन चीफ है, कितना बड़ा ऑफिसर रॉ का हमारे हाथ लग गया है।
मैं आपको वही तो मैं उस पर आ रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए बात यह है कि जब ये इस तरह का सारा जो हुआ, जैसे कि वहाँ पर जो है ना कि आपका इन, इन इनके रिलेटिव्स बैठे हुए हैं, उस पर स्टेप एक्शन ना लिया जाए, तो इस बात के ऊपर एक इनके आई थिंक रॉ के एक एक्स ऑफिसर भी, उन्होंने किताब भी लिखी है, मुझे याद नहीं आ रहा उसका नाम ना, तो नहीं, दुलत साहब ने नहीं लिखी, दुलत साहब ने तो डिनाई कर दिया था बाद में उस बात को कि ऐसा कुछ है, लेकिन वो किताब में वो रॉ का ही ऑफिसर है, उसने लिखी है और मैंने उसको कोट भी किया है अपनी किताब के अंदर ना, बिकॉज मैं सिर्फ एक थ्योरी नहीं देना चाहता था, because I also wanted some की, कि कोई एक रेफरेंस भी आ जाए, ठीक है ना।
ए एस दौलत।
तो अब बात यह कि इसमें कुछ ना कुछ तो सच्चाई है, लेकिन आप सही कह रहे हैं कि वो एक बहुत बड़ा एक स्ट्रेटेजिक ब्लंडर था। लेकिन एक बात हमें ये भी ध्यान रखनी पड़ेगी कि भाई ये देश जो है ना, ये देश में जो है ये बेसिकली सर्वाइव ही देश जो है बड़े अफसरों के लिए करता है, उनकी जान जो है ना क्या डिवाइन है।
एक और जो आपने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मेंशन की है जो कोई एडमिट नहीं करता है, जब एयरक्राफ्ट जो आ, हमारे जो नेगोशिएटिंग टीम है उसको लेके गया था, उस एयरक्राफ्ट में एक लिसनिंग डिवाइस था जो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड था, और जो भी हाईजैकर्स और ISI के बीच में जो बात हो रही थी वो सारी हम सुन रहे थे।
बिल्कुल सही बात है ये ये मुझे जो गए थे वहां पर उन्हीं में से एक सज्जन ने बताई है, उन्हीं में से एक सज्जन ने बताई ये बात।
<laughs> और ये देखिए मतलब इतना रिसर्च भी हमारे जो ये मेकर्स हैं मूवी के वो नहीं कर पाते।
उसका एक कारण और है, मैं आपको बता दूं कि इस देश में जो है ना कुछ तो इन मूवी वालों का प्रॉब्लम क्या है कि ये एक बड़ा कहता है ना, जब आप कहता है पूरी तरह से शिक्षित नहीं होते हैं और एक फेक आइडियोलॉजी को बोरो करते हैं अपने आप को कूल बनने के लिए, लेफ्टिस्ट दिखाने के चक्कर में, तो आप अपने आधे दरवाजे वहीं बंद कर लेते हैं, ठीक है। पायलट ने किताब लिखी, उसके बेस पर आपने मूवी बना दी, ठीक है।
वो एक अधूरी रिसर्च थी। दूसरी बात यह कि हमारे देश में काउंटर टेररिज्म पर कोई भी अगर आपको काम करना है ना, तो मैं आपको बता रहा हूँ सरकारी सिस्टम से आपको कोई सपोर्ट नहीं मिलता। मैं इस किताब के उसमें बता रहा हूँ कि मैंने तीन किताबें लिखी हैं कश्मीर के ऊपर। First radicalisation in India and exploration, वो मतलब इस्लामिक टेररिज्म के ऊपर है, कश्मीर उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। Second terror financing in Kashmir और तीसरी है जैश के ऊपर। हमें जो है ना, जो कि एक स्कॉलर को, रिसर्चर को सिस्टम से सपोर्ट मिलना चाहिए, जीरो सपोर्ट। यहाँ कोई आप किसी स्कॉलर की, काउंटर टेररिज्म रिसर्चर की, मतलब जो है ना, उनसे कोई ब्यूरोक्रेट बात भी नहीं करना चाहता, कोई एजेंसी के लोग हों चाहे पुलिस अफसर हो, वो आपको ऐसे देखते जैसे कि अरे ये कहाँ से जानवर इधर आया है। ये यहाँ पर ये समस्या है। अब मुझे तो, मैं तो इसलिए कर पाया बिकॉज मैं चूंकि कश्मीर में था, मैंने हमारे इन अफसरों से भी, इनसे भी ज़्यादा रोबस्ट नेटवर्क मैंने अपना बनाया और मैंने इस किता-, इन किताबों के लिए मैंने रियल मिलिटेंट से बात की है। जैश के अंदर जो टॉप लीडर्स हैं उनसे मैंने फ़ोन पर बातें की है, उनसे मैंने रियल में बातें की, उनसे, उनसे और उनसे बात करके मैंने चीज़ें निकाली हैं जो शायद इनको भी नहीं पता होंगी। तो यहाँ पर यह भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि आप लिख ही नहीं सकते क्योंकि आपको कोई इंटरोगेशन रिपोर्ट नहीं मिलेगी, आपको एफआईआर की कोई कॉपी नहीं देगा। आप जाएंगे तो आपको ऐसे ट्रीट किया जाएगा जैसे कि आप कोई पता नहीं कहाँ के जानवर आप आ गए हैं क्या, जैसे होम सेक्रेटरी आपसे बात नहीं करेगा, जॉइंट सेक्रेटरी आपसे बात नहीं करेगा, you know, तो फिर कोई कैसे रिसर्च करेगा। इसीलिए हमारा नैरेटिव बड़ा वीक है इंडिया का इन सब चीज़ों के ऊपर जो है ना। इसीलिए तो पश्चिम आपको कहता है कि साहब आप जो है जुल्म कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, आपका नैरेटिव कहाँ है, आपकी तरफ से लिटरेचर कहाँ है। देखिए सिक्योरिटी फोर्सेस ने चार मिलिटेंट मारे, वो कोई याद नहीं रखता, जो डॉक्यूमेंटेशन जब तक नहीं होता उसको लोग याद रखते, तब तब तक कोई बात नहीं है। एड्रियन लेवी का आपने नाम लिया, एड्रियन लेवी ने एक किताब लिखी थी अभी, बड़ी फेमस किताब है, मैंने उसको कोट भी किया, मैं उसका किताब का नाम मुझे याद नहीं आ रहा। उस किताब के अंदर उसने, वो एक क्लासिक इंटेलिजेंस ऑपरेशन है वो किताब, जनरल एहसानुल हक मुशर्रफ के टाइम पे जो ISI चीफ थे, उन लोगों ने अपने सुपरविजन में सर से जो ना, जो कि मेरा, मैंने उस किताब को पढ़ के ये मेरा असेसमेंट है, मैं नहीं कहता कि ये बात हंड्रेड परसेंट सत्य है, बट किताब के जो कंटेंट है ना उसको देख के मुझे ये लग रहा है। ये एक किताब लिखवाई, शानदार इंटरनेशनल पब्लिशर ने उसको पब्लिश किया, और उस किताब में पता है क्या है, उस किताब के अंदर ऐसी बातें कही गई हैं कि साहब जो है आपका पुलवामा, पार्लियामेंट अटैक, ये सब इंडियन एजेंसीज ने करवाए थे। उस किताब में ये प्रूव किया गया कि बुरहान वानी इंडियन एजेंसीज ने क्रिएट करवाया था, और बड़ी चतुराई से उसने इस किताब में ये प्रूव किया है। अब वो किताब देखिए, वो किताब तो विदेशी गोरों ने लिखी है, बढ़िया अंग्रेजी लिखते हैं, लिखना लच्छेदार भाषा जानते हैं वो। वो कहाँ बिकती है किताब? यूरोप में बिकती है, अमेरिका में बिकती है, पोलैंड में, जर्मनी में, फ्रांस में बिकेगी। वहाँ कौन जानता है? यहाँ पर वहाँ तो कोई भारत के किसी आदमी को जानता नहीं। वो जो उस किताब को पढ़ेंगे उसी को बिलीव करेंगे।
नहीं, एक्चुअली ये एड्रियन लेवी और जो दूसरे उनके ऑथर हैं को कैथी स्कॉट क्लार्क, तो उन्होंने जो एक बुक लिखी थी, उस बुक में जो आया है कि 2001 का जो पार्लियामेंट अटैक था, आप देखिए बहुत सितंबर में 9/11 हुआ और दिसंबर में ये हुआ, और मेरे ख्याल से चार, तीन चार दिसंबर और इससे थोड़ा सा पहले जो वाइट माउंटेन्स हैं जहाँ पे बहुत बमबारी हो रही थी और वो जो डेजी करके, डेजी कटर करके जो बॉम्ब भी गिराया गया था, बहुत विध्वंस हुआ था उसके बाद। एंड आई थिंक तीस फीट का अंतर था जब यूएस फोर्सेस और ओसामा बिन लादेन के बीच में। तब उन्होंने बोला कि मैं अपना सरेंडर करूँगा, बारह तारीख की बात है शायद ये, और सरेंडर मुझे एक दिन चाहिए अपने सभी लोगों को इकट्ठा करके सरेंडर करने में, ये उस बुक में लिखा है। और तेरह दिसंबर को हमारा पार्लियामेंट का अटैक हो गया, पूरी जो मोबिलाइजेशन है वो आ गई। अच्छा, यूएस ने रिक्वेस्ट की थी कि आ, उनकी फोर्सेस जो माउंटेन पासेस हैं जो एक्चुअली कनेक्ट करते हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान को, वहाँ पे स्टेशन करें, ताकि जो, क्योंकि वो बहुत वाइट माउंटेन्स हैं, वो पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल पास में है, तो वो क्रॉस करके पाकिस्तान में ना जाए, इसीलिए। लेकिन वो रिक्वेस्ट जो यूएस फोर्सेस की थी वो एक्सेप्ट नहीं हुई। तो वहाँ पे उन्होंने क्या, छः हज़ार जो पाकिस्तानी सोल्जर्स थे वो उन्होंने खरीद के, मतलब उनको पे, पेमेंट करके वो वहाँ पे डिप्लॉय किए थे। लेकिन इंडिया की जो फोर्सेस थी वो क्योंकि मोबिलाइज हो रही थी, तो पाकिस्तान ने उसको एक्सक्यूज लगा के अपने सारे फोर्सेस जो है वहाँ से हटा दिए, और जो हजारों आतंकवादी थे वो इधर आ गए। और उसी टाइम पे उसमें हिंट किया गया है कि ओसामा भी पाकिस्तान में तभी आया है।
इट्स ट्रू, मैंने अपनी किताब में भी लिखा है कि ये एक बड़ा एक मतलब एक स्ट्रॉन्ग उस वक्त की, it's not just a theory, इसमें बहुत बड़ी सच्चाई भी है कि उनको उनके आपस की मिली भगत थी कि आप ऐसा कोई उपक्रम रचें कि पाकिस्तान को एक जेन्युइन लेजिटिमेट एक्सक्यूज मिल जाए अपने फोर्सेस को इधर डाइवर्ट करने के लिए, और तब तक उनको विंडो मिल जाए वो इधर आ जाए।
आपने बहुत सारे ओवरग्राउंड वर्कर्स और जैश के मिलिटेंट्स इनसे भी बात की है। मुझे एक जो बहुत स्ट्राइकिंग चीज़ लगी वो ये थी कि जो लोग जिस तरीके का इंडोक्ट्रिनेशन इन टेररिस्ट्स का होता है जब पाकिस्तान में होते हैं, और जब ये आते हैं jammu kashmir में, कश्मीर में, और वहाँ पे लोगों को देखते हैं तो कई लोगों का तो दिमाग खिल जाता है।
तो वो इनके साथ देखिए, पहले जो ये जब आते थे आपका टू थाउजेंड वगैरह के अंदर, तो अब ये चीज़ें बहुत बार हुई। इनिशियली देखिए ये भी क्या एक बिजनेस बन जाता है एक टाइम के बाद। तो पाकिस्तान ने क्या किया कि बड़ा, क्योंकि आप एक ही चीज़ करते रहेंगे तो आप बोर हो जाएंगे, तो वो तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स करता रहता है। भाई जब पहले क्या हिज़बुल मुजाहिदीन खोला, जो मौलाना मौदूदी जमात इस्लामी को मानते हैं इधर आ जाएं, जो अहले हदीस वाले हैं लश्कर में चले जाएं, देवबंदी वालों के लिए ये दुकान खोल दी जैश की कहते हैं। अब जैश जब नया नया खुला तो जैश के पास बहुत पैसा आ गया, ISI ने Masood अजहर को बड़ा सपोर्ट किया, तो लोग छोड़ छोड़ के हिजबुल विजबुल इधर जैश की तरफ शिफ्ट हो रहे थे, दूसरे लश्कर वश्कर छोड़ के इधर शिफ्ट हो रहे थे, बड़ा पैसा है सब ये इंडोक्ट्रिनेट होकर के आते थे। अब इनको बताया साहब कश्मीर में तो जो है आपका जो है कश्मीरी औरतों का तो हिंदुस्तानी आर्मी रेप कर रही है, बच्चों के गर्दन काट रही है, मार रही है, जुल्म है, कोई नमाज नहीं पढ़ सकता, वहाँ पर तो मस्जिदों को तोड़ा जा रहा है, ये किया जा रहा है इधर से। तो ये जब वहाँ पर आते थे इनका दिमाग खराब, ये क्या हो रहा है। एक इंसिडेंट था जब ये इन्फिल्ट्रेट करके एक मिलिटेंट आया था तो वो दूर से देख रहा था, कुछ कश्मीरी लड़कियां जा रही थी तो वहाँ आर्मी वाले पास से उनके पास जा रहे थे और उसने अपनी बंदूक वंदूक लोड करके कि अब तो ये पक्का रेप करने जा रहा है इसका, और बिल्कुल रेडी हो गया। अब जो पास में गए वहां पर जाके उसने देखा कि वो आर्मी वाला तो उसको पानी की बोतल दे रहा था पानी पीने के लिए क्या। फिर उसका कि यार ये तो हमें क्या झूठ बताया गया यहाँ पर, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो ऐसे बहुत किस्से हुए। फिर एक इंसिडेंट ये था कि कहीं वहाँ से जो पाकिस्तान से वो इनके टेररिस्ट आए जैश के, वो ऊपर अपना हाइड वाइड में छुपे हुए रहते थे पहाड़ों के ऊपर। अब कश्मीर की सर्दी में बर्फ़ में ऊपर रहने में कितनी परेशानी तकलीफ है। नीचे कश्मीरी जो है उनको कभी खाना वाना देने जाते थे, तो उसने एक दिन गाली दी उसको कि साले तुम लोग जो तुम्हारे लिए हम यहाँ पर लड़ने आते हैं, जंग करने आते हैं, और तो वो खाना जो लेकर के आता है ना उसको देख करके गुस्सा आया। खाने के अंदर शानदार वाजवान था, आपके आठ दस तरह का नॉनवेज, आपका जो रिश्ता गुश्ताबा और आपके कबाब थे, उसके अंदर तबक मांस था, दुनिया भर की चीज़ें थी आपकी, ठीक है। उसने कहा कि यार तुम तो कहते हो कि तुम गुर्बत में जी रहे हो, यहाँ मुफलिसी है, हिंदुस्तान जुल्म कर रहा है, और तुम ये खाते हो, हैं, और हमको यहाँ पर लड़ने के लिए यहाँ पहाड़ में भेज दिया है मरने के लिए, कि तुम तो बड़े बड़े नालायक लोग हो, बड़े बदजात किस्म के लोग हो। तो ऐसे कई किस्से हुए। तो फिर आने के बाद कईयों का मोटिवेशन भी डाउन हुआ, मोरल डाउन हुआ। कहीं कश्मीर में लड़कियों के चक्कर में पड़ गए।
अच्छा।
बहुत, मतलब एक ने तो दो दो बहनों के साथ, एक मिलिटेंट तो था, उसका मैं नाम मैं नहीं लूँगा बिकॉज वो अभी भी जिंदा है, वो था इनका कमांडर था, और वो आकर के उसका एक लड़की के साथ इश्क हुआ, और वो फिर हमारी फोर्सेस के साथ ही काम करना शुरू कर दिया उसने। किसी के चक्कर में आया होगा फोर्स ने, उसको एक सेफ हाउस में ला के रखा, और उसने जो है ना बड़ा उसको खाना वाना देते थे, सब कुछ करते थे। उसके इनपुट के आधार पर कम से कम पंद्रह बीस जैश के कमांडर मारे गए नॉर्थ कश्मीर में। फिर जो है, और उसको जो हैंडल वैंडल कर रहे थे जो अफसर थे, उन्होंने जो है उसकी जो गर्लफ्रेंड थी उसको भी वहाँ पर साथ में उसके रहने का अलाउ कर दिया था, और उन्होंने उसको जो पुलिस अफसर वहाँ के हैंडल करते उनको तो अपना भाई बना लिया उसने, राखी वाखी बांधने लगी थी।
हम्म।
और बाद में इसको फिर पूरे इज्जत के साथ जो है ना इसको मिलिटेंट को और उसकी वाइफ की शादी करवा के इसको विदा कर दिया पाकिस्तान में। अब वो वहाँ पर एक अपनी शहरी की तरह ज़िंदगी जी रहा है, पता नहीं क्या कर रहा है। तो ऐसे बड़े किस्से होते थे। एक था जैश का, उसको पकड़ा तो उसको फिर शराब की आदत पड़ गई, तो उसको रोज़ ले ला के ये लोग शराब पिलाते थे, वो खबर देता था कहीं। तो ऐसी जैश की लीडरशिप को बड़ा उस वक्त साफ किया गया, क्योंकि ये जब मोटिवेट होके आते थे यहाँ पर देखा कि साहब इस तरह का यहाँ तो सब मज़े चल रहे हैं। और एक और फैक्टर था फिर जैश के जो टेररिस्ट थे हार्ड कोर, मतलब जो वहाँ पर मदरसों में इनका जो इंडोक्ट्रिनेशन जो होता था ना, कभी ज़िंदगी में लड़की देखी नहीं, और आपका जो है ना बिल्कुल इस्लामिक तरीके से, और कोई शिक्षा विक्षा नहीं, तो उनके अंदर कितना फ्रस्ट्रेशन, सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन बहुत होता था।
हम्म।
तब ये वहाँ जब कश्मीर में आते थे, वहाँ पर देखा यहाँ तो इतना हुस्न है और आपको जो है ना आप गाजी मुजाहिद हो तो आपके लिए इतनी लड़कियाँ अवेलेबल हैं, सब कुछ है, तो फिर ये पागल हो जाते थे कई लोग उसमें। इनका जो कमांडर था फर्स्ट एक वो गाजी बाबा, गाजी बाबा जो है उसने कश्मीरी लड़की से शादी की थी, है ना, बाद में वो लड़की पाकिस्तान चली गई। ऐसे बहुत सारे किस्से थे इनके, है ना।
हम्म। अच्छा, हमारे जो इंटेलिजेंस के ऑपरेटिव्स होते हैं वहाँ पे ऑफिसर्स जो होते हैं क्या वो भी आ, मतलब ऑब्वियसली फॉर दीज रीजंस उनका भी आपने स्टोरी में लिखा है कि कुछ ऑफिसर्स दे एस्टेब्लिश
आपको लोअर लेवल पर तो देखिए, अगर आपको सोर्स को कल्टीवेट करना है, आपको एसेट बनाना है, तो आपको करना पड़ता है, आपकी ड्यूटी का पार्ट है। आप अदरवाइज कोई आपको देखिए
उससे भी फायदा हुआ है कई जगह।
फायदा होता ही, वही मुझे आप एक चीज़ बताइए, देखिए कोई कहता है साहब कोई सिर्फ पैसे के लिए इन्फॉर्मेशन देगा, ये बात ठीक नहीं, ठीक है। कोई लड़की है सपोज किसी के घर में जो है जैश के मिलिटेंट्स आ रहे हैं हार्ड कोर, मतलब अगर कोई फैमिली लंबे समय से जैश के साथ काम कर रही है, ठीक है, तो फैमिली कितनी डॉक्ट्रिनेटेड होगी आप सोचिए।
तो ऐसा मतलब ट्रेडिशनल चलता है, जनरेशनल।
हाँ, मतलब इनका तो जनरेशनल बिल्कुल, क्या जैसे कि आपको पता है कि वहाँ पर Masood साहब बात करेंगे, पहले Masood अजहर फोन करके बात करेगा कि साहब जो है हमारे बंदे आ रहे हैं लड़के, आप उनको रुकवाइए वहाँ पर, ठीक है। तो वो जनरली वो ऐसे घरों में रुकते हैं जो ऑलरेडी बड़े मोटिवेटेड होते हैं, मतलब जो ना इंडोक्ट्रिनेटेड होते हैं, नफरत हिंदुस्तान के लिए भरी हुई होती है, नो। और जब वो आते हैं यहाँ पर, उसके बाद फिर जो है उसके घर में लड़कियां भी आप सोचो अगर इनकी पूरी सेवा खातिर में लगी हुई हैं तो वो भी कितनी मोटिवेटेड होंगी। तो वो क्या सिर्फ पैसे के लिए खबर देंगी? मुश्किल होता है, देती है पैसा भी एक फैक्टर, लेकिन सिर्फ पैसे के लिए नहीं। अगर वो किसी को अपना दिल दे बैठे, किसी सरकारी ऑपरेटिव को या किसी को, तो फिर वो आपके लिए काम करेगी।
हम्म तो ऐसा एक किस्सा है।
एक मतलब लड़कियों के साथ जो है ना इस तरह का ये इंटेलिजेंस के वर्ल्ड में ये कॉमन चीज़ है। कहते हैं, मैंने आपको बताया कि मतलब इसमें मैंने एक केस का जिक्र भी किया है कि वो बंदा किसी खुफिया एजेंसी के लिए काम करता था, उसका एक ऐसी लड़की से दोस्ती हो गई जिसके घर में जैश के लोगों का आना जाना रेगुलर था से, और फिर जो है उसके साथ फ़ोन पर बातचीत, व्हाट्सएप वगैरह के ऊपर, आजकल ये भी तो है ना सोशल मीडिया के थ्रू जो इंटरेक्शन काफ़ी बढ़ता है, तो उसके बाद फिर जो है उसके साथ काफ़ी उसकी करीबियाँ बढ़ती गई, एक जिस्मानी ताल्लुकात भी काफ़ी बढ़ते गए। क्योंकि देखिए ये जो परिवार हैं जिनके घर में, देखिए हम लोग, हमारी नज़र, हम लोग क्या मानते हैं, हाफिज़ सईद Masood अजहर जो है, हम लोग सब टेररिस्ट टेररिस्ट। पाकिस्तान में ये लोग क्या है पता है आपके लिए? जो श्री श्री रविशंकर हैं, सदगुरु जग्गी वासुदेव हैं या बाबा रामदेव हैं, वहाँ के लोगों के लिए इन लोगों का एग्जैक्टली वही स्टेटस है। हाफिज सईद वो हाफिज कुरान है, वो उसको कुरान रटी हुई है। Masood अजहर जब जम्मू जेल में था ना, तब भी जो है वो कईयों को तावीज़ बना बना के देता था। ये हालांकि ये लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लेकिन उसके पास कई लोग आके तावीज़ बना करके बनवा के जाते थे।
क्योंकि ताबीज तो हराम है ना।
नहीं, मतलब वो देवबंदियों के है, लेकिन देवबंदी और अहले हदीस में एक फ़र्क है थोड़ा सा। क्या
ये थोड़ा समझाइए कि देवबंदी, वहाबी, इसमें क्या अंतर है?
देखिए बरेलवी जो है वो आपका मतलब यहाँ पर बरेलवी जो यूपी में जगह है वहाँ से ये थॉट ओरिजिनेट हुआ था। ये लोग थोड़ा सूफी आइडियोलॉजी में बिलीव करते हैं। सूफी के अंदर जो है वो अनल हक और वो सारी इससे कि भाई आपका जो पीर मुरीद का जो कॉन्सेप्ट है कि भाई जो आपका जो यहाँ पर जो कोई जिंदा पीर है कोई, तो आप उसको मानते हो, उससे आप जाके हाथ जोड़ के उसकी आप बात मानते हो, सब कुछ करते हो, ठीक है। ये था जो अहले हदीस है जो आपका सलफ़ी है, वो इसमें ये मज़ार वज़ार पीर मुरीद किसी में बिलीव नहीं करता। वो कहता है सिर्फ आप और अल्लाह, आपके बीच में कोई इंटरफेरेंस नहीं, कुछ नहीं। वो जैसा लिखा गया है किताब के अंदर, कोई इंटरप्रीट नहीं करेगा किताब को, जैसा किताब के अंदर लिखा गया उसको लिटरल फॉलो करते हैं उसको। मतलब किताब इस पर लिखा है कि इस आदमी के ऊपर थूकना है तो आपको थूकना है। प्रॉफिट, वो उनके जो सलाफी एक वर्ड यूज करते हैं, तो सलाफ अल सलाफ, जो प्रॉफिट मोहम्मद के साथ के जो लोग थे ना, सहाबा लोग जो थे, वो लोग जिस तरह का जिंदगी बसर करते थे, जो लोग कर, वो जो काम वो करते थे, वो लोग एग्जैक्टली उसको फॉलो ही करते।
बट सलाफी और वहाबी में भी अंतर है।
तो माइनर डिफरेंसेस हैं। वहाबी तो बेसिकली वहाँ पर वहाब करके एक जो एक वो स्कॉलर आया था, इस्लामिक स्कॉलर, उसने जो है ना इस तरह से उसके नाम पर वहाबिज्म शुरू हो गया। जो अभी सऊदी की जो डायनेस्टी जो है इस तरह से वो उसके साथ एसोसिएटेड थी, इनका जो फाउंडर, तो इसलिए। बट मोटा मोटा जो है ना इस तरह से वहाबिज्म सलाफिज्म जो है इस तरह से वो एक लिटरल स्कूल ऑफ जो है ना आपकी जो बिल्कुल उसको एग्जैक्टली ऐसा का ऐसा इंप्लीमेंट करना, उस पर बिलीव करते हैं। वो मज़ारों में बिलीव नहीं करते, कोई सूफी इस तरह के पीर मुरीद में बिलीव नहीं करते, उनसे प्रे नहीं करते। अब देवबंदी हैं बीच के, देवबंदी जो हैं वो भी आप मान के चलिए मतलब ऑलमोस्ट आपका वहाबी सलाफी, हाँ ऑलमोस्ट वहाबी सलाफी टाइप का ही उनका है कि वो भी इस तरह की मज़ारों उसमें बिलीव नहीं करते। लेकिन उनका क्या है, उनमें और बरेलवी में फ़र्क क्या है, बरेलवी जा करके ये कहता है कि हमारे अपने बुजुर्ग जो कहते हैं ना, पीर जो होते हैं ना, इनको कहते हैं बुजुर्ग कहते हैं, उनके सामने हाथ जोड़ करके उनकी मज़ार पर दिया जलाएगा और बोलेगा कि मेरी ये दुआ पूरी कर दीजिए। देवबंदी अलग तरीके से वो करेगा, वो बोलेगा कि अल्लाह को बोलेगा कि इसको बोलो मेरी दुआ पूरी कर दे। वो क्या कि मैं इससे नहीं मांग रहा हूं, मैं उससे मांग रहा हूं। ये बाकी बहुत बाकी माइनर डिफरेंसेस होते हैं, मूछ कैसी रखनी है, दाढ़ी कैसी रखनी है, पजामे का लेंथ कितना होना चाहिए, वो वो सारे डिफरेंसेस अलग होते हैं इनके। बट मोटा मोटा डिफरेंस यही है कि वहाबी जो होता है वो किसी भी इस्लामिक स्कूल ऑफ थॉट, ये जो हनफी वनफी जो है, इन सब के अंदर वो नहीं मानता। वो कहता है कि आप कौन होते हो इंटरप्रिट करने वाले, मेरे और अल्लाह के बीच में सिर्फ यही है ना। जो बाकी जो उनके लिए जो है ना अल्लाह ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वहाबियों के लिए, इनके लिए। जो बरेलवी जो है उनके लिए रसूल प्रॉफिट मोहम्मद जो है ना, उनके इश्क में गिरफ्तार हैं। ये जो लब्बैक मूवमेंट है ना, ये जिसके लिए आपने देखा होगा पाकिस्तान में जो तौहीन रिसालत जो है, आपने प्रॉफिट की शान में अगर कुछ कह दिया तो आपको मार दिया जाएगा। वो
2007 में जो लाहौर में हुआ था वो उन्हीं का था या वो अलग था थोड़ा? सेम मूवमेंट ला, लाल मस्जिद वाला।
नहीं, वो देवबंदियों का था, वो वो देवबंदियों का था, वो लब्बैक का अभी हुआ था।
लब्बैक का अभी हुआ था।
इसके तो मौलाना कासिम रिजवी जो है ना सर से, वो बरेलवी वाले, वो लब्बैक वाले हैं। लब्बैक वाले बेसिकली ये मोस्टली बरेलवी हैं ये लोग, कहते हैं ना, जो कहते हैं, जो कहते हैं कि हम इश्क रसूल में गिरफ्तार हैं,
सर तन से जुदा।
हाँ, सर तन से जुदा। प्रॉफिट कोई रसूल कहते हैं कि रसूल से जो आप इश्क करिए रसूल से क्या, तो इनके लिए अल्लाह से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रसूल है, प्रॉफिट है। आप अल्लाह को कह दीजिए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन रसूल के अगेंस्ट आप कुछ नहीं बोल सकते। हाँ, तो ये वो है।
अच्छा आपने इतना रिसर्च किया इनके जो मतलब हर एस्पेक्ट पे आपने ओवरग्राउंड वर्कर से बात की, आपने टेररिस्ट से बात की, फॉर्मर टेररिस्ट से बात की, सबसे शॉकिंग चीज़ आपके लिए इस पूरे रिसर्च में क्या थी?
नहीं, मतलब कई सारी चीज़ें बड़ी शॉकिंग थी मेरे लिए तो, लेकिन मतलब मैं बहुत सारी चीज़ें बता सकता हूँ, लेकिन कुछ एक चीज़ों को मैं आपको डिस्कस करूँगा। देखिए, एक तो मुझे इनकी जो ट्रेनिंग व्रेनिंग जो होती थी ना, वो मुझे बड़ा आश्चर्य होता था कि भाई आप कैसे इस लेवल पर लोगों को आप तैयार कर सकते हो, तो जो है ना, जब ये लोग, मैंने देखा कि पंजाब, साउथ पंजाब के मदरसों में पाँच सात साल के घरों में जब बच्चे जो होते हैं इधर से वहाँ से बच्चे लेकर के आते थे, उनकी मदरसों के अंदर ट्रेनिंग, वहाँ पर जो इनको बड़ा मार पिटाई करके इस तरह से और इस बड़ी कट्टर बातें होकर इनकी ट्रेनिंग की जाती, बातें सिखाई इनको जाती।
हम्म।
बड़े होकर के जब थोड़े से बड़े हो गए, आपका कोई मॉडर्न एजुकेशन से कोई लेना देना नहीं, फिर आप जो है एक और हायर डिग्री के हाई लेवल के कोर्स के लिए आपको पेशावर, बालाकोट वगैरह वहाँ भेज देंगे। वहाँ पर फिर आपकी वेपन्स ट्रेनिंग वगैरह शुरू, क्योंकि बड़ी टफ होती थी वो। और उस ट्रेनिंग को मतलब जैसे हमारे जो इनके कई लोग तो हमारी स्पेशल फोर्सेस के जो लोग जो होते हैं ना, उसी के बराबर आप मान लीजिए ट्रेनिंग क्या, जो इनका जो निशाना जो होता है इस तरह से, जो ताकत इनके अंदर होती है ना, आपका पुशअप सोशअप्स आपको एक मिनट में इतना करना है, ये करना है, बहुत टफ ट्रेनिंग मतलब जो है ना, जैसे वेपन्स इनको हैंडलिंग सिखाते थे। फिर कुरान के डिस्कोर्सेज इनके, मैंने पूरा डिस्क्रिप्शन किया है इसमें, सुबह तीन बजे से लेकर रात को बारह एक बजे तक जब ये तहज्जुद की नमाज पढ़ के ये सोते थे, तब तक इनका क्या शेड्यूल रहता था, है ना। उसके बाद फिर उन बैटल हार्डन कंडीशंस में लड़ना, तो वो चीज़ मेरे लिए बड़ा एक शॉकिंग था कि भाई ये क्या इनको, कोई कहता है कि साहब कोई सुसाइड बॉम्बर बन जाता है, पैसे के लिए बन जाता है, मैं नहीं मानता। वो आइडियोलॉजिकल रिलीजियस मोटिवेशन जब तक नहीं होता तब तक आप नहीं बन सकते। और वो चीज़ जो है ना, आप देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि मतलब जो पढ़े लिखे सोफिस्टिकेटेड लोग हैं उनके अंदर वो चीज़ कैसे आती है। अब Omar Sheikh Saeed London School of Economics में पढ़ा था, लेकिन वो आदमी डैनियल पर्ल को किडनैप करके उसकी गर्दन काट देता है। बताइए, उसको आप देखेंगे वो प्रोफेसर टाइप लगता है। उमर फारूक जिसने पुलवामा किया था, आप उसकी फोटो देखें नॉर्मल, वो तो ऐसा लगेगा जैसे कोई आपका Delhi का कोई कहता है ना कॉलेज गोइंग लड़का है। और ये लोग जब इनकी आप लाइफस्टाइल देखेंगे, जब वहां पर जो है ना, ये ये सारी मतलब मुझे बड़ी शॉकिंग लगती गई ये सारी चीजें। जब ये लोग आते थे इंडिया में क्रॉस करना, उससे पहले बाकायदा ये लोग पार्टी करते थे, वहाँ पर पिज्ज़ा मंगवाते थे, कोक मंगवा रहे हैं, बर्गर मंगवा रहे हैं। आप जैश का कैंप देखिए बहावलपुर के अंदर, उसके अंदर ऑस्ट्रिच है, वहाँ पर शेर चीते पाल रखे हैं इन्होंने, बड़ा एक सेमिनरी है इनके अंदर। और इनके परिवार में इतनी बॉन्डिंग है, सारे भाई मिलकर के घूमने जाते थे पीओके के अंदर, बड़ी बड़ी बर्फीली एरियाज के अंदर, अफगानिस्तान है, बड़ी बड़ी एसयूवीज में घूम रहे हैं, कर रहे हैं। तो मतलब है ना, वो एक फैमिली बॉन्डिंग बड़ी गजब की थी। लेकिन जब बात आती है जिहाद की, तो ये अपने फैमिली मेंबर्स को भेज देते थे। जैश की एक खासियत ये ना कि जैश की क्रेडिबिलिटी लश्कर से ज़्यादा क्यों है, क्योंकि ये अपने परिवार के लोगों को भेजता है मरने के लिए। ये उमर फारूक वगैरह सब इनके परिवार के मेंबर्स हैं, सैफुल्लाह वगैरह सब इनके भतीजे हैं, कोई किसी का इब्राहिम अथर का बेटा है तो क्या है,
हम्म, Masood अजहर के दो भतीजे यहाँ पे ही मरे हैं।
तो ये क्या फिर उसको ये कैश करते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें मुझे इनकी बड़ी शॉकिंग लगी इन लोगों की।
जैश ए मोहम्मद का जो फर्स्ट बेस था वो बालाकोट में ही बना, और बालाकोट में भी एयर स्ट्राइक्स भी भारत ने की थी 2019 में। बालाकोट बहुत इंपॉर्टेंट जगह है हिस्टोरिकली, जैश ए मोहम्मद के लिए वो क्यों है?
देखिए, साउथ एशिया में जो जिहाद है उसमें बालाकोट की बड़ी एक खास रेलेवेंस है। वो जो सैयद अहमद बरेलवी जो थे, जो हिजरत करके गए थे उस टाइम पर, क्या है, पहले पटना के अंदर कैलिफेट बनी थी, फिर वहाँ से वहाँ पर गए, और जो सिख आर्मी के साथ जो बैटल हुई थी बालाकोट में, वो उसी एरिया में हुई थी। और उसमें वो, हालांकि ये लोग कहते हैं कि वो गायब हो गए थे बैटल से और वापस आएंगे, इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन उसकी उस उसको जिहाद मानते हैं, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी बड़ी एक स्पेशल इंपॉर्टेंस है बालाकोट की।
महाराजा रंजीत सिंह के खिलाफ।
हाँ, वो सिख आर्मी थी, उसमें जनरल का मुझे नाम याद नहीं आ रहा, बट वो उसमें हारे थे ये लोग, है ना। ये लोग कहाँ टोंक, पहले टोंक में भी थे, टोंक से वहाँ से जो है सर से पैसे लिए, फिर वहाँ पर जगह वहाँ पर हिंदू साहूकारों से पैसे लेकर के उन्होंने अपनी आर्मी खड़ी की। तो बालाकोट का एक हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है। मेरी जो फर्स्ट बुक है Radicalization in India An Exploration, उसके अंदर मैंने, मैं ये बालाकोट का जो हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है जिहाद का, उसको मैंने बहुत डिटेल में तफसील से मैंने उसके अंदर उसका जिक्र किया है। फिर एक वहाँ पर एक अकोरा खटक करके एक मदरसा है, सेमिनरी है पुरानी, अकोरा खटक में, वो उसी एरिया में है। वो सब पुरानी सारे ये हक्कानी वक्कानी सब यहाँ पर लोग प्राइड लेते हैं, हम सेंट स्टीफन्स के पढ़े हुए हैं, हम जो है जेएनयू के पढ़े हुए हैं। आप क्या जेएनयू पर फक्र करते हैं, वहाँ पर जेएनयू की बाप बैठी है, बिनौरिया मदरसा कराची का अकोरा खटक।
हाँ, कराची वाला।
आप सोचिए कैसे कैसे एलुमनाई है वहाँ पे, निजामुद्दीन शामजाई, मुल्ला उमर, Masood अजहर। आप यहाँ पर क्या दो चार इकोनॉमिस्ट वगैरह जो है तरह से दो चार आईएएस अफसर ब्यूरोक्रेट निकाल दिए और जेएनयू कूदेगा सेंट सी, भाई हमने इतने बड़े बड़े एलुमनाई पैदा किए। उनको देखिए क्या इंटरनेशनल उन्होंने नाम कमाया है।
हम्म, सही बात है। आखिरी में ये मुझे नहीं पता था, और लेकिन इस पे एक न्यूज़ छपी हुई है 2004 में कि रॉ ने 2004 में मुशर्रफ की जान बचाई थी।
हम्म। वो उस वक्त हाँ मुशर्रफ को एक्चुअली थ्रेट हो गए थे बिकॉज मुशर्रफ ने यू टर्न लिया था। अमेरिकन
वो कुछ भी लिया हो, मैं ये कह रहा हूँ कि रॉ ने ये, मतलब हम कैसे कर सकते हैं ये? हाँ, जिस जो व्यक्ति 527 हमारे जवान जो शहीद हुए कारगिल में, उनकी, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, उसकी जान रॉ ने बचाई।
देखिए मैं आपको बताऊं, एक्चुअली इंटेलिजेंस के वर्ल्ड में है ना क्या होता है कि मुशर्रफ का कारगिल का प्लान था, ठीक है, मुशर्रफ ने कारगिल को अंजाम दिया, हमारे लोग मारे गए, ठीक है, तो ना वो अगर हम उस दृष्टि से सोचें तो फिर तो जो है वो फिर एक सोच ही अलग है। मतलब आप सोचना आप उस तो फिर तो आपका अगर, अगर हमारी वो ट्रैक होता ना सोचने का, तो 1947 में जब हम आज़ाद हुए और हम शुरू से हम इंश्योर करते जैसे इसराइल करता है कि पाकिस्तान को डिवाइडेड, ऑब्लिटरेटेड और डेवस्टेटेड रखते, लेकिन हमारे यहाँ की जो सिक्योरिटी ब्रास है, जो इंटेलिजेंस ब्रास है, जो डिप्लोमेट्स हैं, उनकी अप्रोच शुरू से बड़ी सॉफ्ट और एक तो मैं कहूँगा कि देखिए उनकी अंडरस्टैंडिंग की पाकिस्तान और इस्लाम को लेकर के बहुत शेडो मतलब शेवी अंडरस्टैंडिंग, पुअर अंडरस्टैंडिंग रही, ठीक है ना। वो उनका हमेशा शुरू से ये था। एक हमारे जो श्री प्रकाश करके सबसे पहले जो है हाई कमिश्नर थे पाकिस्तान में, नेहरू जी ने भेजा था जिनको, वो तो ये कहते थे कि साहब जो है कश्मीर दे दीजिए आप पाकिस्तान को, आप इनके क्यों दिल दुखा रहे हैं, ये कर रहे हैं। आपने मणिशंकर अय्यर को सुना होगा, वो अभी भी जो है कितनी पाकिस्तान की शान में कसीदे पढ़ते हैं। आप 99% डिप्लोमेट्स वगैरह उनसे बात करें, उनसे पूछिए भी क्या प्रॉब्लम है, वो बोलेंगे साहब रिलीजियस प्रॉब्लम नहीं है, ये स्टेट का प्रॉब्लम है। तो इनकी अंडरस्टैंडिंग बड़ी वीक है। और उसी तरीके से हमारा जो इंटेलिजेंस ब्रास के जो लोग आते हैं उनकी भी कुछ कुछ जो अंडरस्टैंडिंग है इस्लाम को पाकिस्तान को लेकर के, वो बहुत ही एक शॉर्ट टर्म और बहुत ही एक पुअर अंडरस्टैंडिंग में मानता हूँ, ठीक है। लॉन्ग टर्म क्या इंप्लीकेशन है वो नहीं। तो उस और अगर आप उस उस अंडरस्टैंडिंग जो जो कहते हैं ना कि मॉडरेट सॉफ्ट टाइप की, उस लिहाज से अगर आप चलते हैं तो फिर जो है ये चीज़ बड़ी नॉर्मल है, मतलब उस उस लिहाज से तो फिर ये बता, जान ही बचाएंगे ना मुशर्रफ की, क्या करेंगे।
चलिए,
वो हमारी एक बेसिक अप्रोच के अंदर ही फ्लॉ है शुरू से। हमने कभी जो देखिए जब से आपने जो है 1947-48 के अंदर जब इतने दंगे हो गए ना, सबसे बड़ी बात तो ये कि आपको पता था कि पाकिस्तान टू नेशन थ्योरी पर बना है और पाकिस्तान ने धर्म के आधार पर जो एक नया कंट्री मांगा है, तो आपने पार्टीशन को इन लेटर एंड स्पिरिट क्यों नहीं इंप्लीमेंट किया, मुझे बताइए। जब अब उन्होंने मैं तो कहता हूँ इस देश का जो है ना राष्ट्रपिता जो है जिन्ना को होना चाहिए। आप नहीं, मैं बड़ा एक लॉजिकल सवाल आपसे करता हूँ, देखिए आप मुझे बताइए, महात्मा गांधी ने यह कहा कि सब ठीक है, सब भाई मिलकर के रहेंगे। जिन्ना खुद अपनी पर्सनल लाइफ में कोई भी कहता ना किसी किस्म बड़ा एंटी इस्लामिक लाइफ लीड कर, वो शराब पीता था, पोर्क खाता था, लेकिन एक बात उसको समझ में आ गई, हिंदू मुसलमान साथ नहीं रह सकते। उसने टू नेशन थ्योरी उसी की थी ना, उसने कहा कि ये लोग दो सेपरेट नेशंस हैं। उससे पहले सर सैयद अहमद खान ने कहा, पार्टीशन की डिमांड उसी ने की। हमारे यहाँ के जो लीडर्स थे, कांग्रेस, गांधी जी वगैरह, ये लोग जो है सिर्फ अपने जो झूठे इनके आदर्श हैं, एक कहता ना खुशामद करने की इनकी कि सब साथ रहेंगे, सब भाईचारा है, प्यार मोहब्बत है, और वो बातें किस कीमत पर, मासूम बेगुनाह लोगों की जान की कीमत पर वो बातें हुई। अगर उस वक्त जिन्ना की बात मान ली होती आपने, और अंबेडकर की भी बात मान लेते, भाई उसने भी किताब में साफ लिखा है कि बड़ा मुश्किल होगा आगे, और तो पार्टीशन को लेटर एंड स्पिरिट में इंप्लीमेंट करते ये लोग कि पूरा कंप्लीट पॉपुलेशन ट्रांसफर, एक पार्टीशन अफेयर्स मिनिस्ट्री बनाते कि सारे हिंदूज वहां से यहाँ पर आए within ten years time frame, और यहाँ से सारे मुस्लिम वहां पर जाएं, तो आज ये प्रॉब्लम्स ही नहीं होती इन दोनों मुल्कों के बीच
प्रॉब्लम तो सिविलाइजेशनल है, वो तो रहेगी।
में। वो एक अलग चीज, देखिए आप देखिए, आपने आपने जो है देखिए, अगर आपने सारा सिस्टम ही इस तरह से सेट कर दिया, आपने कंप्लीट पॉपुलेशन ट्रांसफर कर दिया होता, ठीक है, उस वक्त कांग्रेस ने इस तरह की बातें कि उनको लगा जिन्ना को कि हमारा पाकिस्तान नहीं बनने देना चाहते, सारे आपके एक्शन डे वगैरह इसीलिए शुरू हुए, पहले ही एग्री कर जाते आप, आपको पाकिस्तान चाहिए लेके जाओ, कोई दिक्कत नहीं।
थाउजेंड ईयर वॉर वो चलेगा।
आपने एग्री क्यों नहीं किया? जब आपके पास एग्जाम्पल थे पहले से, इतने दंगे हो रहे थे, मोपला राइट्स में कितने लोग मारे गए, ठीक है, आपके एक हज़ार साल का आपका इतिहास है जिसके अंदर जो है ना आज तक जो है, मतलब देखिए मैं तो एक मैं एक सिक्योरिटी एनालिस्ट की तरह बात करता हूँ, मुझे लच्छेदार कवियों वाली बातें करना मुझे आता नहीं है, ठीक है। हिंदू मुसलमान के बीच में प्रॉब्लम है तो है, आप मान के चलिए ना इस चीज़ को।
लेकिन ये तो आइडियोलॉजिकली भी जो उस टाइम की लीडरशिप थी, जो हिंदुओं की लीडरशिप थी, वो एग्री नहीं करती थी और शायद आज भी नहीं करती होगी।
तो वही तो, इसलिए तो मैं कहता हूँ कि हम कहीं ना कहीं हम लोग मंदबुद्धि हैं, मतलब जो है ना <laughs> हम लोग, या आप मान के चलिए हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप, हमारी उनकी कॉन्सेप्ट्स बड़े क्लियर हैं उनके।
चलिए सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और बहुत ही
मैं एक बात कहूँगा लास्ट में कि ये किताब जो है ना, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए, हमारे डिप्लोमेट्स के लिए, ब्यूरोक्रेट्स के लिए और इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स के लिए, उनके लिए तो ये किताब है ही बड़ी क्रूशियल, बिकॉज इसमें बड़ा एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को एक नए तरीके से अप्रोच करके मैंने समझाने की कोशिश की कि भाई वो लोग कौन हैं, कैसे काम करते हैं। लेकिन एक आम भारतीय जो है, हिंदुस्तानी जो कॉमन मैन जो है, उसके लिए भी ये किताब बड़ी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज देखिए आज भारत में जिस तरह की जो समस्याएं आ रही हैं टेररिज्म से लेकर के धार्मिक कट्टरवाद को लेकर के, ऐसे हाल में आपको इस तरह के जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, जैश ए मोहम्मद या इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स जो हैं, जो इस तरह के प्रीचर्स हैं, उनके दिमाग को समझना बड़ा ज़रूरी है। वो लोग क्या सोचते हैं, वो लोग क्या चाहते हैं, वो जानने के लिए इस किताब को पढ़ना मतलब बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा और बहुत क्रूशियल रहेगा।
नहीं, ये बुक तो सबको पढ़नी चाहिए और इसलिए भी पढ़नी चाहिए, खासकर जो रिसर्च करते हैं उनको तो इसलिए भी पढ़नी चाहिए कि किस तरीके से एक सब्जेक्ट को अप्रोच करते हैं और इतना डीपली स्टडी करते हैं। अ, मुझे लगता है कि ऐसी बुक्स हमको बहुत सारी और भी चाहिए और आई होप कि जो लोग इसको पढ़ेंगे उनके मन में आएगा कि यार कितनी कमी है ऐसी बुक्स की हमारे देश में। So thank you so much for writing it and coming here. बहुत बहुत
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने जो है आज हमें यहाँ पर आमंत्रित किया और हमें बोलने का इतना मौका दिया। नो? हम तो ज़्यादातर लिखने वाले लोग हैं।
<laughs> नहीं, आप बोलते भी बहुत अच्छा है। Thank you so much.